नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त वीरेंद्र पांडे और मैं आप सभी का अपने YouTube channel CodeViser में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे निफ्टी फिफ्टी Index की, इंट्राडे भी देखेंगे, साथ में ये भी समझेंगे कि मंडे का हमारा क्या ट्रेड सेटअप रहेगा और इसके अलावा बात करेंगे कि नेक्स्ट वीक में Index के अंदर कैसी मोमेंटम हो सकती है। देखिए, अगर वीकडेज की एनालिसिस की बात करें तो निफ्टी और banknifty Index की हम कंबाइन एनालिसिस करते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो हमारा व्यू रहता है वो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन का रहता है। लेकिन वीकेंड में जो एनालिसिस हम करते हैं, हमें इंटरडे के साथ साथ ये भी देखना पड़ता है कि नेक्स्ट वीक में Index की क्या मोमेंटम हो सकती है और यही एक सिंगल रीजन है जिसकी वजह से हम निफ्टी और banknifty Index की सेपरेट एनालिसिस करेंगे। निफ्टी की एनालिसिस हम यहाँ पे कर रहे हैं और उसके बाद आपको banknifty Index की भी एनालिसिस मिल जाएगी। तो मैं आपका यहाँ पे ज़्यादा समय नहीं लूँगा, डायरेक्टली चलेंगे हम अपनी एनालिसिस पे। ध्यान दीजिएगा स्क्रीन पे निफ्टी फिफ्टी Index का मैंने वीकली टाइम फ्रेम यूज़ किया है और यहाँ पर जो भी एक कैंडल बन रही है वो पूरे वीक के एक्शन को प्रेजेंट कर रही है। मल्टीपल टाइम मैंने आपको चार्ट एक्सप्लेन किया है। देखिए, आप एनालिसिस देखने आए तो लेवल से ज़्यादा आप एनालिसिस देखें, लेवल से आपको कभी मतलब नहीं होना चाहिए। मैंने आपको क्या बताया था, रिसेंट एनालिसिस की अगर आप बात करें तो मैंने आपको क्लियर बताया था कि ये जो ट्रेंड लाइन है, अगर यहाँ से यहाँ तक आप मार्क करें तो आपको पता चलेगा कि this is the dynamic support और यहाँ से Index ने बार बार पुल बैक लिया है, यानी इस ट्रेंड लाइन ने बराबर प्राइस को सहारा दिया है। ट्रेंड लाइन मैंने हाथ से ड्रॉ की है तो कंफ्यूज मत होइएगा, अगर आप ड्रॉ करेंगे तो आपको एग्जैक्ट लाइन मिल जाएगी। आपको ये मालूम है कि support क्या है, ठीक है, कहाँ से प्राइस बार बार support ले रहा है। लेकिन साथ में अगर आप ध्यान दें हार्मोनिक के लेवल को, जो फिबोनाची बेस होता है उसने भी बराबर करेक्शन दिए हैं। ये है आपका 0.886, ये है आपका 1.13, ये है आपका 1.272, ये है आपका 1.414 और अभी हम करेक्शन देख रहे हैं 1.618। मैं सिर्फ आपसे ये बताना चाहता हूँ कि आपको लॉन्गर टाइम फ्रेम में support एरिया भी मालूम है और साथ में आपको ये भी मालूम है कि किस पॉइंट से आपको करेक्शन दिखने को मिल रहा है। जब ये दोनों ही चीज़ें मालूम हो जाती हैं और उसके बाद भी आप ट्रेड नहीं कर पाते तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ माइंड सेटअप में आपको दिक्कत है और आपको वो दिक्कत खुद दूर करनी पड़ेगी। लॉन्गर टाइम फ्रेम में support एंड रेजिस्टेंस डायरेक्शन मालूम हो जाने से कभी भी आप ट्रेडर नहीं बन पाओगे जब तक आपकी एंट्री एंड एग्जिट सही नहीं होगी। बात करते हैं कि लेवल्स क्या आ रहे हैं, तो फिर से मैं रिपीट करूंगा, 15,000 15,400 टू 15,500 आपका एक पूरा का पूरा रेजिस्टेंस जोन है। और बात करें हम support की, तो support आपको मिलता है करीब 14,800 टू 14,900। ध्यान दीजिएगा, 15,400 से 15,500 आपका रेजिस्टेंस है और 14,800 से लेके 14,900 आपका support जोन है। 14,900 ब्रेक हो जाएगा तो फिर हम यहाँ पे 13,900 भी देख सकते हैं। लेकिन लेवल टू लेवल चलें, लेवल पे फोकस रखें और उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी ट्रेड को करें। क्लियर इतना? अब बात कर लेते हैं कि आज फ्राइडे के दिन Index ने किस तरह से इंट्राडे में ट्रेड किया, हमें बाई पोजीशन मिली या हमें सेल लेवल मिला, हमारे टारगेट हिट हुए या हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो मैं इन सब ड्राइंग्स को डिलीट करूंगा और हम चलेंगे इंट्राडे चार्ट यानी पाँच मिनट के चार्ट पे, और वहां पर देखेंगे कि किस तरह से आज Index ने इंट्राडे में ट्रेड की। आपको मॉर्निंग का मैंने आइडिया दिया था, मैंने आपसे क्या कहा था कि 15,160 के अबव ही आप Index को बाय करिएगा और 15,070 के नीचे ही आप Index को इंट्राडे में सेल करिएगा। देखेंगे तो 15,070 के नीचे ही Index ओपन हुआ, लेकिन उसके बाद आपको अपसाइड मोमेंटम देखने को मिली। आप यहाँ पर अगर नए सब्सक्राइबर हों तो आपको मालूम है कि यहाँ पर आपका लेवल मिल गया तो क्या हमें शॉर्ट नहीं करना चाहिए था। लेकिन अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको ये भी मालूम है कि हम आधे घंटे की रेंज को फॉलो करते हैं, 30 मिनट से पहले हम कोई भी ट्रेड नहीं करते। लेवल मिलेगा तब भी हम Index में ट्रेड नहीं करेंगे। ध्यान दीजिएगा, आधे घंटे की रेंज बनी, ठीक है, आपको क्लियर दिख रहा है कि 15,070 ही हमारे आधे घंटे की रेंज थी। ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट के बाद पुल बैक आया। मैं इसी पुल बैक की बात करता हूं और बराबर आपसे कहता हूं कि कभी भी अगर फॉलोअप कैंडल ना मिले या Index फर्स्ट अटेम्प्ट में एक झटके के साथ ब्रेक कर दे रेजिस्टेंस को, तो कभी भी आपको वो ट्रेड नहीं करना चाहिए। आपको हमेशा फॉलोअप या पुल बैक का इंतज़ार करना पड़ेगा। और देखेंगे तो 30 मिनट की रेंज ने उसके बाद आपको बहुत ही अच्छा मोमेंटम दिया। आज की खास बात यह है कि बाइंग साइड में भी चला और सेल साइड में भी चला, दोनों ही तरफ आज के दिन मोमेंटम थी। यहाँ पर मैंने भी एक गलती की है, ऐसा नहीं है कि आपसे मैं अलग हूँ, मैंने भी एक गलती की। मैंने ये जो शॉर्ट किया, ठीक है, इस लेवल पे उसने मेरा स्टॉप लॉस मार दिया। लेकिन स्टॉप लॉस से डरने की चीज़ नहीं है, स्टॉप लॉस लग गया कोई बात नहीं, अच्छा लगा या बुरा लगा, बहुत बड़ा लॉस हुआ या छोटा सा लॉस हुआ। जैसा आप पोजीशन साइज रखोगे वैसा आपको लॉस या प्रॉफिट होगा, वो मैटर नहीं करता। लेकिन उसके बाद जब दूसरी बार शॉर्ट मिला तो आप अगर हमारे टेलीग्राम सब्सक्राइबर हैं तो आपको मालूम होगा कि किस तरह का प्रॉफिट यहाँ पर हुआ। मैं हमेशा कहता हूँ कि स्टॉप लॉसेस से डरने का नहीं। आपको मैं क्लियर बताऊँ, अगर आप लॉजिक के साथ ट्रेड कर रहे हैं और स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाता है तो वो आपको डिप्रेशन नहीं देना चाहिए। लॉस और profit is the part of game, ये होगा ही। बस हम क्या कर सकते हैं, हम दोनों के बीच डिफरेंस रख सकते हैं कि अगर मैं गलत हूँ तो मेरा कितना लॉस होना चाहिए और अगर मैं सही हूँ तो मेरा कितना प्रॉफिट होना चाहिए। इन दोनों ही चीज़ों के बीच का जो डिफरेंस होगा वही तय करेगा कि आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनेंगे या आप स्टॉक मार्केट में पैसे को लॉस करेंगे। तो गलत होना बड़ी बात नहीं है, मेन चीज़ है कि आपका आरआर क्या है, रिस्क और रिवार्ड क्या है, कितना आप रिस्क लेते हो और क्या आप रिवार्ड मार्केट से निकालते हो। जिस दिन आपका ये सही हो जाएगा उसी दिन आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाएंगे। ठीक है, आज की ट्रेड को मैंने कोशिश की है कि एक्सप्लेन कर दूं, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि थोड़ा वाइल्ड मूव था। बियर ऐसे ही चलता है, बुल में तो आपको एक स्टडी मूव देखने को मिलेगा, लेकिन जब बियर मार्केट होती है तो वो वॉलेटाइल रहता ही है। तो कम से कम आप यहाँ पर 60 टू 70 पॉइंट का लॉस लेके चले, यानी स्टॉप लॉस जो बन रहा है वो थोड़ा बड़ा बन रहा है, तो इसको मान के करें। अगर Index में ट्रेड करना ज़रूरी है आपके लिए तो फिर आप ये माइंडसेट के साथ आएँ कि इतना हमें स्टॉप लॉस रखना चाहिए। क्लियर हो गया। बात करेंगे कि मंडे को क्या हो सकता है। मंडे को वो कौन से लेवल हैं जिस पर हमारा पूरा इंट्राडे ट्रेड सेटअप बनेगा और आने वाले वीक में क्या मोमेंटम हो सकती है। तो ध्यान दीजिएगा, आज का लो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो ये लेवल है आपका 14,900, 14,900 के नीचे, और आपको वीकली टाइम फ्रेम में भी मालूम है कि 14,900 एक support है। 14,900 ब्रेक होगा तभी आपका Index नीचे जाएगा और तभी आपकी शॉर्ट पोजीशन कंसीडर होती है। बात करेंगे बाइंग साइड की, तो बाइंग साइड के लिए अभी भी जो मेरा लेवल है वो 15,160 ही है। 15,160 के ऊपर ही आप बाइंग करेंगे, अदरवाइज आप इंट्राडे में बाइंग नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो सेंटीमेंट है वो निगेटिव है। मे बी आपको एक शॉर्ट कवरिंग मूव देखने को मिल जाए, 15,160 Index टेस्ट करें गैप अप के साथ और उसके बाद फिर से डाउन साइड मूव दिखाए। तो हम कंफर्मेशन पे ट्रेड करेंगे। 15,160 के ऊपर ही हमारा इंट्राडे में बाइंग पोजीशन कंसीडर होता है, अदरवाइज Index में आपका कोई ट्रेड नहीं बनेगा। मंडे का पूरा ट्रेड सेटअप आपने समझ लिया, लेकिन हमें बात करनी है वीक की। वीक में क्या एक्शन रहेगा, नेक्स्ट वीक में क्या मोमेंटम हो सकती है, और इसको समझने के लिए हम एक बार फिर से टाइम फ्रेम चेंज करेंगे, आवरली टाइम फ्रेम में जाएंगे और वहाँ पर देखेंगे कि अभी क्या मोमेंटम Index में। दोस्तों स्क्रीन पे ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको पहले भी बताया है जब यहाँ पर हम ट्रेड कर रहे थे तो मैंने आपको दिया था कि 15,000 एक support बन सकता है और आज के दिन ये support ब्रेक हो गया। आपसे मैंने क्या कहा, 15,160 के अबव आप बाई करिएगा। समझिए पैटर्न को, समझिए प्राइस जो है इस समय क्या ट्रेड कर रहा है, स्विंग लो लग रहा है, स्विंग हाई लग रहा है, नया लो लग रहा है, फिर एक हाई लगता है और फिर नया लो लगता है, यानी ये आपका आवरली डाउन ट्रेंड है, इसको समझ लीजिए, ठीक है। अब 15,160 टूटता है, जो कि आपका ये डायनामिक रेजिस्टेंस भी है इसी जगह पर, तब आपको कंफर्मेशन मिलेगी कि ये जो डाउन ट्रेंड है ये आपका इनवैलिड हो गया और तभी आपको इंट्राडे में बाई करना चाहिए। क्लियर है? अभी तक आपके पास क्लियर व्यू है कि मार्केट यहाँ पर ट्रेंडिंग है डाउन साइड में, तो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कहाँ हो सकता है आपका, सेल साइड में। मे भी आपको पुल बैक देखने को मिलेंगे, लेकिन मार्केट यहाँ पर नीचे जा सकती है। 14,900 अगर ब्रेक होता है तो फिर 14,700 और उसके बाद आपको 14,200 भी देखने को मिलेगा। आपको क्लियर दिख रहा है कि फोर्स किस साइड है। तो नेक्स्ट वीक में हम देखेंगे कि 15,160 ब्रेक होता है या 14,900 और उसी के ऊपर हमारी पूरी ट्रेड बनती है नेक्स्ट वीक के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीक में। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।